नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के इकसठ हजार पारा शिक्षक ईपीएफ से जोड़े जाएंगे। Jharkhand के इकसठ हजार सहायक अध्यापकों को ईपीएफ का लाभ मिलेगा। बारह फीसदी राशि पारा शिक्षकों के मानदेय से कटेगी, जबकि तेरह फीसदी राशि का वहन राज्य सरकार करेगी। एक जनवरी 2023 के प्रभाव से इसे लागू करने की तैयारी है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पारा शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ देने के प्रस्ताव पर अपनी सहमति प्रदान कर दी है। सोमवार को शिक्षा मंत्री ने विभागीय अधिकारियों के साथ हुई बैठक के बाद इसकी जानकारी दी। अब इस प्रस्ताव पर वित्त विभाग की अनापत्ति ली जाएगी और इसके बाद कैबिनेट की मंजूरी लेकर लागू किया जाएगा। बता दें, सभी पारा शिक्षकों को एक समान ईपीएफ का लाभ मिलेगा। राज्य के पारा शिक्षकों को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये तक मानदेय मिल रहा है। पारा शिक्षकों को पंद्रह हज़ार के नियमित मानदेय पर ही ईपीएफ का लाभ दिया जाएगा। इस नियत मानदेय का बारह प्रतिशत यानी अठारह सौ रुपये पारा शिक्षकों के मानदेय से कटेगा, जबकि तेरह प्रतिशत राशि उन्नीस सौ पचास रुपये राज्य सरकार देगी। इस तरह एक पारा शिक्षक का एक महीने में ईपीएफ में सैंतीस सौ पचास रुपये जमा हो सकेगा। वर्तमान में ईपीएफ में ब्याज आठ फीसदी से ऊपर है और इसमें चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। Jharkhand में तापमान में बड़ी गिरावट होने वाली है। पश्चिमी विक्षोभ का भी असर Jharkhand में दिखने को मिलेगा। पछुआ हवाओं की वजह से सर्दी का एहसास ज़्यादा होगा। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र के निदेशक अभिषेक आनंद ने सोमवार को जानकारी दी है कि मौसम वैज्ञानिक ने कहा है, तापमान में जल्द ही दो से तीन डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जा सकती है। मौसम केंद्र के मुताबिक इसमें ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे, बल्कि अगले दो से तीन दिन में ही Jharkhand का तापमान दो से तीन डिग्री तक लुढ़क सकता है। लोक संवाद में सीएम बोले, सरकारी योजनाओं से खुद जुड़े और दूसरों को भी जोड़े। खतियानी जोहार यात्रा के बाद गुमला की वनडीहा पंचायत स्थित गम्हरिया में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने ग्रामीणों के साथ सीधे मुखातिब हुए। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार की स्पष्ट सोच है कि हर व्यक्ति की न सिर्फ बात सुनी जाए, बल्कि उसकी समस्याओं का भी समाधान हो। इसी कड़ी में हम जिलों का दौरा कर जनता से सीधा संवाद कर रहे हैं ताकि उनकी परेशानियों को समझते हुए उनका निराकरण कर सके। साथ ही उन्होंने कहा है कि वे खुद क्षेत्र भ्रमण कर विकास कार्य और कल्याणकारी योजनाओं की जमीनी हकीकत को समझने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने ग्रामीणों को सरकार की विभिन्न योजनाओं से अवगत कराते हुए कहा है कि पुरुष, महिला, बुजुर्ग, विद्यार्थी, युवा और दिव्यांग समेत सभी तबके के गरीब और जरूरतमंदों के लिए सरकार की योजनाएं हैं। आप इस योजनाओं से जुड़े और दूसरों को भी जोड़ने में सहयोग करें।
Jharkhand के धान का कटोरा में नहीं खुला क्रय केंद्र। Jharkhand का धान का कटोरा कहे जाने वाला हजारीबाग का बड़का गांव में धान क्रय केंद्र नहीं खुला है। धान क्रय केंद्र के नहीं खुलने से किसान औने पौने दाम में अपनी धान बेचने को मजबूर हैं। आलम यह है कि बिचौलिए बड़े बड़े अक्षरों में धान क्रय केंद्र लिखकर किसानों के धान को औने पौने मूल्य पर खरीद कर उनकी बेबसी का फायदा उठा रहे हैं। बिचौलिए साहूकार बेफिक्र होकर बिना डर के धान क्रय केंद्र लिखकर धान को किसानों से चौदह से सोलह रुपये प्रति किलो खरीद रहे हैं। बिचौलिए एवं साहूकारों द्वारा धान ट्रकों के जरिए हजारीबाग के टेमोटांड़ और Ranchi के राइस मिल में भेजने का काम किया जा रहा है, जिसके कारण यहाँ के किसान खुद को ठगा हुआ महसूस करते हैं। सूखा राहत राशि लेने के चाह में गढ़वा के किसान पर पैक्स संचालक चाहते हैं क्रय केंद्र खुले। गढ़वा जिले में बारिश नहीं होने की वजह से इस साल सुखाड़ वाली स्थिति रही है। इस वजह से खरीफ फसल, जिसमें मुख्य रूप से धान शामिल है, का नुकसान किसानों को झेलना पड़ा है। लेकिन दूसरी ओर गढ़वा के पैक्स संचालक चाहते हैं कि जिले में धान क्रय केंद्र खुले और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदा जाए। सहकारिता विभाग की ओर से पैक्स से धान क्रय केंद्र पर विभिन्न अन्य रिपोर्टों के साथ धान क्रय केंद्र से संबंधित मंतव्य मांगा गया था। अब तक जिले के पंद्रह सक्रिय पैक्सों ने सहकारिता विभाग को प्रस्ताव भेजा है और कहा है कि उनको धान क्रय केंद्र खोलने की अनुमति दी जाए। इसमें बरडीहा प्रखंड के बरडीहा एवं सलगा, चिनिया प्रखंड के डोड शामिल हैं। Jharkhand के घाटशिला कॉलेज में रॉकेट फटने से आठ छात्र छात्राएं घायल। पश्चिम बंगाल से सटे Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम में एक कॉलेज में रॉकेट में विस्फोट हो गया है, जिसमें कम से कम आठ छात्र छात्राएं घायल हो गई। सोमवार को घाटशिला अनुमंडल में स्थित घाटशिला कॉलेज में विज्ञान प्रदर्शनी लगाई गई थी। इसी दौरान यह हादसा हो गया। बता दें, घाटशिला कॉलेज में शैक्षणिक मॉडल प्रदर्शनी के दौरान इंटर भौतिक विभाग के विद्यार्थियों ने रॉकेट बनाया था। इस रॉकेट में कुछ तकनीकी गड़बड़ी हो गई और उसकी वजह से रॉकेट में विस्फोट हो गया। इस घटना में आसपास मौजूद लगभग आठ छात्र छात्राओं को आंशिक चोट आई है। हड़िया दारू बेचना बंद कर खेतीबाड़ी और पशुपालन से जुड़े ग्रामीण। मुख्यमंत्री गुमला के हवाई अड्डा में खतियानी जोहार यात्रा हुई, तीस हजार से अधिक भीड़ थी। cm Hemant सोरेन हेलीकॉप्टर से पहुंचे, उनका गुमला में भव्य स्वागत हुआ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand राज्य अलग हुआ बीस साल से भी अधिक हो गया है। इसमें पंद्रह से सोलह साल भाजपा ने शासन किया, उस सरकार ने राज्य को खोखला कर दिया है। सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि 2019 में महागठबंधन से जब हमारी सरकार बनी तो उस समय कोरोना काल के कारण देश भर में लॉकडाउन लग गया। इससे हमारा राज्य भी अछूता नहीं रहा। लॉकडाउन में हमारे सामने बहुत बड़ी चुनौतियां आई, लेकिन हमने हारा नहीं। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि लोगों से हड़िया दारू की बिक्री बंद करने और खेतीबाड़ी और पशुपालन करने के लिए प्रेरित किया।
कहा है कि इस राज्य में लोगों का नशापान कराने के लिए एक बहुत बड़ा रैकेट काम कर रहा है। यहाँ के आदिवासी और मूलवासी को हड़िया दारू में डुबोना चाहते हैं। सिर में हड़िया दारू लेकर बेचने जाने से बेहतर है कि सिर पर योजनाओं की गठरी लेकर चले। पानी नहीं मिलने से dumka के बरमसिया कस्तूरबा विद्यालय की छात्राओं ने किया हंगामा। dumka जिला अंतर्गत शिकारीपाड़ा प्रखंड के कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय बरमसिया में तीन दिनों से पानी नहीं मिलने से परेशान छात्राओं ने जमकर हंगामा किया। छात्राओं का कहना है कि तीन दिनों से हम लोग स्नान नहीं किए हैं, बाथरूम तक जाने का पानी नहीं है। छात्राओं ने बताया कि जब हम पानी की कमी को लेकर छात्रावास की वार्डन स्टेनसीला सोरेन से शिकायत कर रहे हैं तो उनका कहना है कि जाओ अभिभावक को बुलाकर यहाँ से बोरिंग करवा लो। लापरवाही का आलम यह है कि सोमवार की सुबह से वार्डन छात्रावास में नहीं है। हालांकि कई ऐसे अभिभावक हैं जो स्कूल के आसपास रहते हैं। बिजली के लिए 750 करोड़ की ऋण गारंटी। राज्य में निर्बाध बिजली आपूर्ति की ओर सरकार ने एक कदम बढ़ाया है। मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक में लिए गए निर्णय के अनुसार Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड को सरकार की गारंटी पर ऋण देने के लिए वित्त विभाग की ओर से मंजूरी मिल गई है। अब 750 करोड़ रुपए ऋण के लिए ऊर्जा विभाग की संचिका पर सरकार की गारंटी संबंधी प्रस्ताव पर 14 दिसंबर को मुहर लगने की उम्मीद है। बता दें, जेबीवीएनएल सरकार की गारंटी पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को भेजकर ऋण लेने की प्रक्रिया शुरू करेगा। ऋण मिलने के बाद जेबीवीएनएल इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का बकाया 205 करोड़ रुपए चुकाकर सुबह और शाम के व्यस्त समय के दौरान राज्य में बिजली की मांग और आपूर्ति में 500 मेगावाट के अंतर को दूर करने के लिए अतिरिक्त बिजली खरीद सकेगा। पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति पर फंसा पेच। राज्य में पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति पर पेच फंस गया है। शिक्षा विभाग द्वारा कार्मिक विभाग को इस संबंध में विज्ञापन प्रकाशित करने के लिए भेजे गए प्रस्ताव में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण की व्यवस्था नहीं होने के कारण शिक्षकों की नियुक्ति शुरू होने से पहले ही उलझ कर रह गया। यदि कार्मिक विभाग शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को हूबहू मानकर नियुक्ति प्रक्रिया को हरी झंडी दिखा देता है तो एक बार फिर यह नियुक्ति भी विवादों में आने के आसार हैं। आईएएस पूजा सिंघल की जमानत पर 2 जनवरी को सुनवाई। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपित निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर 2 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए आईडी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। इस मामले की अगली सुनवाई 2 जनवरी को निर्धारित की गई है। बता दें कि Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने पूजा सिंघल की जमानत याचिका को खारिज कर दिया था। वित्त रहित शिक्षाकर्मी उन्नीस को शैक्षणिक हड़ताल पर रहेंगे। Jharkhand वित्त रहित शिक्षा संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर राज्य के वित्त रहित इंटर कॉलेजों, उच्च विद्यालयों, मदरसा और संस्कृत विद्यालयों के प्राचार्य व प्रधानाध्यापक की बैठक सोमवार को सर्वोदय बाल निकेतन उच्च विद्यालय में हुई। बैठक की अध्यक्षता मोर्चा के डॉक्टर सुरेंद्र झा ने की। बैठक में उन्नीस दिसंबर को वित्त रहित शिक्षाकर्मी शैक्षणिक हड़ताल पर रहेंगे। उस दिन स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे और पठन पाठन नहीं होगा।
इक्कीस दिसंबर को विधानसभा के सामने एक दिवसीय धरना देने का निर्णय लिया गया। इससे पहले 16 दिसंबर को मोर्चा मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री व शिक्षा सचिव को मांगों से संबंधित ज्ञापन देगा। वहीं जनवरी में गोड्डा के महगामा इंटर कॉलेज में मोर्चा का राज्य स्तरीय सम्मेलन करने का निर्णय लिया गया। साथ ही राज्य से ज़्यादा विधायकों के हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन स्कूल कॉलेज के अधिग्रहण को लेकर देने का निर्णय लिया गया है। मदरसे में बच्ची से दुष्कर्म, जिन छोड़ने की धमकी। Jharkhand के एक मदरसे में हैरान करने वाली वारदात हुई है। Jharkhand के सिमडेगा जिले के एक मदरसे में आठ साल की बच्ची से दुष्कर्म करने की घटना सामने आई है। पुलिस ने सोमवार को बताया कि बच्ची से दुष्कर्म के आरोप में इमाम को गिरफ्तार किया गया। बता दें, बच्ची जब रविवार को मदरसे में पढ़ने गई थी तब इमाम ने बाकी बच्चों की छुट्टी कर दी। आरोपी इमाम लड़की को मदरसे में ही अपने कमरे में ले गया और दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। आरोपी ने बच्ची से यह घटना किसी को नहीं बताने की धमकी दी। बता दें, Jharkhand के सिमडेगा जिले के एक मदरसे में आठ साल की बच्ची से दुष्कर्म करने की घटना सामने आई है। Ranchi पहुंचे ईशान किशन, जेएससीए में खेलेंगे मैच। बांग्लादेश के खिलाफ दोहरा शतक मारने के बाद भारत के स्टार बल्लेबाज ईशान किशन Ranchi पहुंच गए हैं, जहां पर प्रशंसकों ने उनका खूब स्वागत किया। एयरपोर्ट पर पहुंचते ही खेल प्रशंसकों ने उनके साथ सेल्फी ली और उनके बेहतर भविष्य की कामना की। एयरपोर्ट के अंदर भी लोगों के बीच ईशान किशन का ऑटोग्राफ लेने की होड़ लगी रही। बता दें कि बांग्लादेश के खिलाफ बेहतर प्रदर्शन करने के बाद ईशान किशन Ranchi पहुंचे हैं। मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार को जेएससीए स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी के अंतर्गत होने वाले मैच में भी खेलेंगे। Ranchi पहुंचने से पहले एयरपोर्ट पर ईशान किशन के स्वागत के लिए ढोल नगाड़े का व्यवस्था किया गया था। पूजा सिंघल को शाम में फूलने लगी सांस, इलाज के लिए रिम्स पहुंची। होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद निलंबित सीनियर आईएएस पूजा सिंघल की तबीयत खराब होने के बाद उन्हें रिम्स लाया गया। उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही है। पूजा सिंघल का इलाज रिम्स के ट्रामा सेंटर में चल रहा है। मेडिसिन के चिकित्सक ने उनकी जांच की और फिर उन्हें पेइंग वार्ड में शिफ्ट करा दिया गया। बता दें, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपित निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को साल 2022 जेल में ही रहकर काटना पड़ेगा। इतना ही नहीं, नए साल का जश्न भी उन्हें जेल में ही मनाना पड़ेगा। Ranchi में अवैध रूप से संचालित बार की होगी जांच। राजधानी Ranchi में चल रहे अवैध बार की जांच की मांग को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। सुनील कुमार सिंह ने यह जनहित याचिका दायर की है। उन्होंने याचिका के माध्यम से अदालत को जानकारी दी है कि Ranchi जिले में अवैध रूप से धड़ेल से बार चलाए जा रहे हैं। प्रशासन के नाक के नीचे यह अवैध रूप से चलाया जा रहा है। इसकी जांच की मांग को लेकर याचिका दायर की गई है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता धीरज कुमार ने बताया है कि याचिका के माध्यम से अदालत को यह भी जानकारी दी गई है कि Ranchi जिला में चल रहे बार में सभी नियमों की अनदेखी की जाती है।
जेएसएससी में एक नौकरियाँ की बदली आवेदन तारीख। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन की तारीख को स्थगित कर दिया है। योग्य उम्मीदवार 27 दिसंबर से आधिकारिक वेबसाइट jssc.nic.in पर परीक्षा के लिए आवेदन कर सकेंगे। फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 26 जनवरी 2022 है। उम्मीदवार 1 फरवरी से 5 फरवरी 2023 तक अपने आवेदन फॉर्म में बदलाव कर सकेंगे। कुर्मी समाज का दिल्ली में प्रदर्शन। Jharkhand, बंगाल और उड़ीसा के कुर्मी समुदाय के हजारों लोगों ने सोमवार को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग को लेकर दिल्ली के संसद भवन का घेराव व प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में कुर्मी समाज के सांसद, पूर्व सांसद, विधायक व पूर्व विधायक शामिल होकर एसटी सूची में शामिल करने की मांग का समर्थन किया। समाज के संयोजक शीतल ओदार ने आंदोलन का नेतृत्व करते हुए कहा है कि यह घेराव कार्यक्रम आने वाले दिनों में देश की दशा दिशा तय करेगा। समाज के लोग अपने संवैधानिक अधिकार पाने के लिए एकजुट होकर लड़ाई लड़ रहे हैं। मैट्रिक इंटर की परीक्षा होली बाद। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाने वाली मैट्रिक इंटर की परीक्षा 2023 मार्च में होगी। होली के बाद तीसरे सप्ताह में परीक्षा शुरू हो सकती है, जबकि प्रायोगिक प्रैक्टिकल परीक्षा 20 फरवरी के बाद शुरू हो सकती है। प्रैक्टिकल के साथ आंतरिक मूल्यांकन की प्रक्रिया भी फरवरी में ही पूरी कर ली जाएगी। दोनों परीक्षा एक ही टर्म में होगी। बता दें, परीक्षा का प्रोग्राम जनवरी में जारी किया जाएगा। मैट्रिक इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन अप्रैल में शुरू होगा, जबकि मई के अंतिम सप्ताह से लेकर 10 जून के बीच रिजल्ट जारी होने की संभावना है। धन्यवाद।